हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं निफ्टी का बैटमैन स्ट्रेटजी जो हम मंथली का लाइव बैकटेस्ट देखने वाले हैं। वेल, यही सेम स्ट्रेटजी मैंने कुछ दिन पहले अपलोड की थी एंड उस पर कुछ सब्सक्राइबर्स का यही रिक्वेस्ट थी कि वो सेम स्ट्रेटजी का लाइव बैकटेस्ट रन भी करके दिखाया जाए, because यहाँ पे कुछ ट्रेडर्स को कंफ्यूजन रहती है कि वो सेम स्ट्रेटजी लाइव मार्केट में कैसे रन करती है, कब उसमें आपको एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, कब एडजस्टमेंट नहीं करनी। तो वैसे बहुत सारे डाउट्स रहते हैं जो लाइव बैक टेस्टिंग देख के आपके सारे क्लियर होने वाले हैं। सो, अगर आपने सबसे पहले वो वाली वीडियो नहीं देखी है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो वाली आप जाके वीडियो देख सकते हैं। उसमें मैंने स्ट्रैटेजी, उसका लॉजिक एकदम अच्छे से डिटेल में बताया है। आज की वीडियो में मैं आपको वही सेम स्ट्रैटेजी का लाइव बैक टेस्ट दिखाने वाला हूँ। अब ये पूरी वीडियो कैसे रहने वाली है, सबसे पहले मैं आपको ये स्ट्रैटेजी के रूल्स बता दूंगा, उसका लॉजिक बता दूंगा कि क्यों इतनी इफेक्टिवली वर्क करती है ये स्ट्रेटजी। उसके बाद मैं आपको 2024 का मई तक का यहाँ पे पूरा लाइव बैक टेस्ट डेटा दिखाऊंगा पांच महीने का। तो सबसे पहले देख लेते हैं ये स्ट्रेटजी के रूल्स क्या रहने वाले हैं। आपको 30 डेल्टा का call and put option buy करना है एक लॉट, एंड आपको 29 डेल्टा का call and put option sell करना है दो दो लॉट। जो भी नए ट्रेडर है जिनको नहीं मालूम डेल्टा क्या होता है, कि मैं ये क्या समझा रहा हूँ, आपको कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। मैं इसको अभी लाइव डिप्लॉय करके आपको दिखाऊंगा, आपको फुल यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। आपको एंट्री लेनी है next day of the previous month expiry 11:15 पे। अब मान लो हम जनवरी मंथ का देख रहे हैं, सो जो दिसंबर की एक्सपायरी थी मंथली वो खत्म होने के बाद उसके अगले ट्रेडिंग सेशन में ही हम ये ट्रेड को डिप्लॉय कर देंगे एंड एग्जिट रहने वाली है मंथली एक्सपायरी वाले दिन। सो जो भी उस मंथ का लास्ट एक्सपायरी ट्रेडिंग सेशन होगा उसी दिन हम 2:50 पीएम पे अपनी ट्रेड क्लोज करेंगे, जिसमें एडजस्टमेंट हम सिर्फ एक ही करने वाले हैं जो मैं आपको लाइव मार्केट में करके दिखाऊंगा। कैपिटल रिक्वायर्ड है one lakh twenty thousand rupees पर लॉट, ठीक है। बहुत ज्यादा सिंपल स्ट्रेटजी है एंड ये मैंने पूरा डेटा बना लिया है जनवरी से लेके थर्टीएथ ऑफ मई तक का। अभी जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ मेरे पास पांच महीने का ही डेटा अवेलेबल है, तो मैं ये पूरे पांचों महीने का आपको डेटा लाइव बैक टेस्ट करूंगा एंड इसमें साइमल्टेनियसली प्रॉफिट या लॉस हम इसमें ऐड करते रहेंगे। सो चलिए अब इसको फटाफट लाइव बैक टेस्ट करके देखते हैं। मैं आ गया हूँ Algo Test के प्लेटफॉर्म पे। गाइज अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट जाके आप Algo Test में लॉग इन कर लीजिए। इसके सिमुलेटर सेक्शन में चलते हैं एंड यहाँ पे अब जो सबसे पहली हम एक्सपायरी देख रहे हैं, मैं जनवरी से ही शुरू करता हूँ, जनवरी से फिर हम आगे आगे बढ़ते रहेंगे टू थाउजेंड, पूरा 2024। अब जैसा मैंने बताया था कि जब आपको ये लाइव डिप्लॉय आप करेंगे, सो जनवरी मंथ का हम देख रहे हैं, ठीक है, उसके लिए प्रीवियस मंथ का जो लास्ट एक्सपायरी डे था वो था ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर, उसके अगले ट्रेडिंग सेशन पे ही हम यहाँ पे ट्रेड डाल देंगे। सो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को हम ट्रेड डालेंगे, जिसमें एक्सपायरी रहेगी थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी की एंड एंट्री टाइम हमारा रहेगा एग्जैक्टली 11:15।
गाइस मैंने बहुत बार बताया है एंट्री टाइम ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको एग्जैक्टली 11:15 पे ही डालना है। आप 11 बजे से लेके 1 बजे तक में कभी भी बीच में डाल सकते हैं। इट इज़ जस्ट दैट वो ऐसा टाइम रहता है जब मार्केट में मूवमेंट कम होती है, मार्केट शांत होती है। सो, हमारा पर्पस यही कि जब भी मार्केट शांत है तो ही हम उसमें ट्रेड करेंगे। अब यहाँ पे जैसा हमने रूल्स में देखा था, सबसे पहले 30 डेल्टा के आसपास का हमें यहाँ पे पुट ऑप्शन बाय करना, call and put option buy करना है। सो ये 22,300 का है, ये हमने किया बाई एंड उसके बाद उसके नीचे वाला ये 29 डेल्टा का देखिए, 29 डेल्टा यहाँ पे आ रहा है 0.29, इसको हम करेंगे सेल टू लॉट्स। एंड वही चीज हमें पुट ऑप्शन की तरफ करनी है। ये 30 डेल्टा का हमें मिला है, इसको हम करेंगे बाई एंड 29 डेल्टा का हम करेंगे सेल टू लॉट्स। वेल ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको एग्जैक्टली 29 डेल्टा का ही करना है। इसका सिंपल सा लॉजिक ये है कि 30 डेल्टा का आपने बाई किया है तो उसके कम वाला डेल्टा, जो भी इमीडिएटली आपको कम वाला डेल्टा मिलता है उसको आपको सेल करना है दो लॉट। अब ये पूरी ट्रेड हमारी ऐसी बन चुकी है, मैक्स प्रॉफिट आपको 8000 है, मैक्स लॉस अनलिमिटेड है, लेकिन हमें मालूम ही है ना हम इतना ज्यादा मैक्स लॉस नहीं लेने वाले बिकॉज हम एडजस्टमेंट करेंगे एंड हमें एग्जिट क्राइटेरिया पता है ये स्ट्रेटेजी का। मार्जिन आपका 1,10,000 के आसपास लग रहा है। अब जैसा मैंने बताया था प्रीवियस वीडियो में भी, एडजस्टमेंट हम तब करेंगे, ये जो टॉप के हमारे विंग्स बने हुए हैं, नीचे की तरफ 21,405 एंड ऊपर की तरफ 22,345। जब भी निफ्टी ऊपर के जो विंग्स हैं उस पे आएगी वहां पे हम तुरंत एडजस्टमेंट करेंगे। उसका कारण ये है कि अगर मार्केट विंग तक आ जाती है उसके बाद हमें नहीं मालूम ना, अगर मार्केट और डायरेक्शनल मूव कर दी देन हमें लॉसेस बहुत ज्यादा हो सकता है, इसलिए जैसे ही वो टॉप विंग पे आएगी हम वहां पे एडजस्टमेंट अपनी कर देंगे। तो अब इसको मैं फॉरवर्ड टेस्ट करके आपको दिखाता हूं एंड जैसे ही मार्केट हमारे टॉप विंग के ऊपर आएगी हम वहां पे एडजस्टमेंट करेंगे। ट्वेंटी थर्ड जनवरी एग्जैक्टली 12:15 पीएम। अब आप यहाँ देखिए मार्केट हमारे ऑलमोस्ट टॉप विंग पे आ चुकी है एंड यहाँ पे अब हम एडजस्टमेंट करेंगे। गाइज ये मैंने आपको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखाया है, लेकिन इसमें आप क्या कर सकते हैं ना, आप ट्रेडिंग चार्ट पे ना दोनों तरफ का अलार्म डाल सकते हैं ताकि जब भी वो अलार्म हिट होगा आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट करनी है एंड जैसा मैंने बताया था रूल्स में, हमें सिर्फ एक बार ही एडजस्टमेंट करनी है। एडजस्टमेंट बहुत ज्यादा सिंपल है। मार्केट अभी नीचे फॉल की है, सो नीचे का जो ब्रेक इवन आया है वो है 21,078, मतलब उसका जो सबसे नियरेस्ट स्ट्राइक है वो है 21,100। हमें यहाँ पे जो पुराने पुट ऑप्शन के दोनों लेग्स हैं उसको हमें क्लोज करना है एंड हमें यहाँ पे नए पुट ऑप्शन के लेग्स ऐड करने हैं, जिसमें हम 21,100 का पुट ऑप्शन बाय करेंगे एंड उससे एक strike out of the money जाके उसको हम सेल करेंगे। ठीक है, अब ये मैं आपको करके दिखाता हूं तो आपको समझ आ जाएगा। अभी के लिए बस ये याद रखिए 21,100 को हमें यहाँ पे बाय करना है। तो पुट ऑप्शन मैं दोनों यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ एंड ये 21,100 हमने किया बाई एंड उसके ऊपर वाला ये किया सेल।
अब इससे क्या होगा, देखिए जो मार्केट हमारे विंग पे आ गई थी टॉप वाले, अब मार्केट में थोड़ी और रेंज हमारी एक्सटेंड हो गई है। 2.7% का रूम हमें और ज्यादा मिल गया है एंड ऑपोजिट साइड में तो हमें बहुत ज्यादा रूम है बिकॉज 5.6% हमें ऊपर की तरफ रूम है, ऊपर की तरफ ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और नीचे की तरफ भी हमारा लगभग 2% का रेंज और ज्यादा बढ़ गई, बस छोटी सी एडजस्टमेंट करके। लेकिन उसकी वजह से ये हुआ है कि आपने जो मैक्स प्रॉफिट का ऑप्शन था वो आपने गवाया है। आपको पहले एट थाउजेंड रुपीज का मैक्स प्रॉफिट था, लेकिन अभी आपको फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज का ही मैक्स प्रॉफिट हो रहा है। बट हम मैक्स प्रॉफिट के लिए तो कभी एम ही नहीं कर रहे थे ना, हम तो बस यही एम कर रहे हैं कि हमें 4 से 5 परसेंटेज मिल जाए महीने का, which is more than enough for us. तो इसको वापस फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। Exactly two fifty, twenty fifth of January four thousand six hundred and thirteen rupees का हमें ये स्ट्रेटजी प्रॉफिट दे रही है। 250 पे ही हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे एक्सपायरी वाले दिन, उसके ज्यादा हम ये स्ट्रेटजी होल्ड नहीं करते। अब अगली एक्सपायरी है twenty ninth of February. Guys आपको यही सेम चीज ना बार बार रिपीटेटिव साइकिल पे ट्रेड करते जाना है। हम वापस से जाके अब इसका जो अगला ट्रेडिंग सेशन है वो है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी, इसको हम सेलेक्ट करेंगे एंड मंथली एक्सपायरी होगी हमारी twenty ninth of February. Entry time वापस एग्जैक्टली 11:15 एंड अगेन वही सेम रूल है, 30 का डेल्टा हम यहाँ पे पहले बाय करेंगे एंड 28 का ये मिला है, इसको मैं कर दूंगा सेल टू लॉट्स। ये 30 का डेल्टा किया बाई एंड 29 का डेल्टा किया सेल, तो वापस से ये परफेक्ट बैटमैन बन चुका है एंड इसमें वापस से वही सेम रूल्स है एंड उसको फॉरवर्ड टेस्ट करके देखते हैं। Exactly 250, twenty ninth of February Thursday का दिन हमें सेवन थाउजेंड सिक्स सिक्सटी रुपीज का प्रॉफिट हो रहा है एंड हमें यहाँ पे कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करनी पड़ी। अब आई होप आपको समझ आ रहा होगा कि कितनी अच्छी स्ट्रेटजी है, बिकॉज हमने पहले ही इतनी बड़ी रेंज बना रखी है कि बहुत ज्यादा ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपको कोई एडजस्टमेंट करनी ही ना पड़े। जनवरी मंथ में हमने एक एडजस्टमेंट की थी, लेकिन फरवरी में हमें कोई एडजस्टमेंट करनी ही नहीं पड़ी बिकॉज पूरा महीना मार्केट हमारे रेंज में रही है एंड हमें सेवन थाउजेंड सिक्स सिक्सटी रुपीज का प्रॉफिट हुआ है। अगला एक्सपायरी है ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च का। अब इसकी जो स्टार्टिंग डेट होगी वो होगी फर्स्ट ऑफ मार्च, बिकॉज इसके पहले ही ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी की ही एक्सपायरी थी, जिसमें ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च की एक्सपायरी होगी। वापस से परफेक्ट बैटमैन बन चुका है एंड इसको फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। Twelve fifteen, nineteenth of March Tuesday का दिन, मार्केट हमारे जो ऊपर के विंग्स हैं उसको मार्केट ने हल्का सा क्रॉस कर दिया है एंड अब हम यहाँ पे अपनी एडजस्टमेंट कर देंगे। 21,519 का नीचे की तरफ ब्रेक इवन है, तो उससे नियर जो स्ट्राइक है वो है 21,500, तो हमें 21,500 पुट ऑप्शन बाय करना है, जिसके लिए पहले हम जो पुराना पुट ऑप्शन है उसको कर देंगे क्लोज। 21,500 ये किया हमने बाई एंड एक डेल्टा नीचे जाके 21,450 ये हमने किया सेल टू लॉट्स। अब देखिए रेंज आपकी कितनी ज्यादा बड़ी हो गई। अब इसको वापस फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं।
Exactly 250 twenty eighth of March Thursday का दिन आपको 4506 रुपीस का प्रॉफिट हो रहा है बिकॉज़ मार्केट एडजस्टमेंट करने के बाद हमारी उसी रेंज में रही। अगली एक्सपायरी है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ़ अप्रैल की एंड इसका जो डिप्लॉयमेंट डेट होगा ट्वेंटी एट्थ मार्च की एक्सपायरी थी तो अगला दिन जो है first of April and monthly expiry है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ़ अप्रैल की एंट्री टाइम एग्जैक्टली 11:15 ही रहेगा। अब इसमें कॉल ऑप्शन ये थर्टी का वन ट्वेंटी फोर का ही हमने किया बाई एंड एक सौ दस रुपए का ये हमने किया सेल दो लॉट्स एंड पुट ऑप्शन में भी यही सेम चीज़ करेंगे। को फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं and let's see 10:45 sixteen of April Tuesday का दिन। मार्केट हमारे नीचे की तरफ़ जो टॉप विंग है उस पर आ चुकी है एंड अब हम यहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। वही सेम एडजस्टमेंट है 21,938 मतलब 21,950 क्लोजेस्ट प्रीमियम है। ठीक है अब यहाँ पे पुट ऑप्शन क्लोज करेंगे। 21,950 ये किया बाई एंड 21,900 किया सेल टू लॉट्स अब इसको वापस फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। 10:45 19th of April Friday का दिन। मार्केट हमारे जो नीचे की तरफ़ का जो टॉप विंग है उसके नीचे क्लोज हो चुकी है एंड यहाँ पे अब हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे। गाइस बहुत ज़्यादा सिंपल है, मैंने आपको बताया था, अगर पहली बार मार्केट हमारे जो टॉप विंग्स है उस पर आती है, हम वहाँ पे एडजस्टमेंट करेंगे। एडजस्टमेंट मैंने आपको समझा दी है। लेकिन अगर उसके बावजूद मार्केट अपना जो ट्रेंड है वो कंटिन्यू रखती है एंड अगर वापस से जो टॉप विंग्स है उस पर मार्केट आती है, हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे, हम और ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। उसका कारण ये है कि नीचे की तरफ़ आपको अनलिमिटेड लॉस हो सकता है एंड हमें नहीं मालूम ना मार्केट और कितना फॉल करेगी, इसलिए हम इतना रिस्क नहीं लेते एंड जैसे ही मार्केट दोबारा हमारे टॉप विंग पे आती है, हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देते हैं। सो अब ये अप्रैल मंथ में हमें यहाँ पे लॉस हुआ है एट फिफ्टी रुपीज का, वो लेके हम अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे एंड अगले महीने की ट्रेड के लिए हम अपनी तैयारी शुरू कर देंगे। अब अगला जो एक्सपायरी है वो है thirtieth of May. Date select करेंगे हम twenty six of April because April की ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ़ अप्रैल की लास्ट डे है एक्सपायरी का, तो उसके अगले ट्रेडिंग सेशन में 26 अप्रैल को हम एंट्री करेंगे for thirtieth of May and entry time यहाँ पे रहेगा एग्जैक्टली 11:15। ऑल राइट, तो वही सेम प्रोसेस से पहले ट्रेड डिप्लॉय कर देते हैं। ये परफेक्ट बैटमैन बन चुका है एंड इसको फॉरवर्ड टेस्ट करते हैं एंड देखते हैं। 11:15 नाइन्थ ऑफ मई थर्सडे का दिन, मार्केट हमारे नीचे की तरफ टॉप विंग पे आ चुकी है, हम एडजस्टमेंट करेंगे। ब्रेक इवन हमारी है 21,850, तो पुट ऑप्शन क्लोज कर देते हैं। तो 21,850 इसको क्या हमने किया बाई एंड उसके slightly out of the money जाके हमने किया सेल। तो अब देखिए वापस हमारी रेंज इंक्रीज हो चुकी है। अब अगर वापस से हमारे टॉप विंग पे आती है या तो ऊपर या नीचे की तरफ, हम तुरंत अपनी ट्रेड क्लोज कर देंगे और ज्यादा वेट नहीं करेंगे।
Exactly 250 thirtieth of May three thousand nine seventy five rupees का प्रॉफिट है बिकॉज़ मार्केट हमारे रेंज के अंदर ही रही थी। गाइज अब आई होप आपको समझ आ रहा होगा पूरा लॉजिक स्ट्रेटजी का एंड ये जो मैं आपको लाइव बैक टेस्ट करके वीडियो दिखा रहा हूँ, अब आपको इससे थोड़ी सी क्लैरिटी आ रही होगी कि लाइव मार्केट में ये स्ट्रेटजी कैसे रन करने वाली है एंड आपको कैसे कैसे एडजस्टमेंट करनी है। यही स्ट्रेटजी आपको बस रिपीटेटिव साइकिल पे फॉलो करते जाना है एंड इसमें आप अपने और भी ट्वीक्स कर सकते हैं ताकि वो स्ट्रेटजी और ज्यादा बेटर हो जाए। वेल हमें मालूम है 2024 कितना ज्यादा वॉलेटाइल था ये पांच महीने, बट उसके बावजूद ये स्ट्रेटजी ने हमें काफी अच्छा प्रॉफिट दिया है एंड ओवरऑल हमें अच्छा रिटर्न्स बना के दे रही है। उसका सिंपल सा लॉजिक ये है कि ये मंथली स्ट्रेटजी है एंड जरूरी नहीं है कि हर मंथ मार्केट बहुत ज्यादा डायरेक्शनल हो जाए, और अगर मार्केट डायरेक्शनल हो भी जाती है ऊपर या नीचे की तरफ, देन वहां पे हम एडजस्टमेंट करेंगे एंड हमें एग्जिट प्लान हमारे पास रेडी है। वही सेम चीज ऊपर की तरफ भी कॉल ऑप्शन में भी वही सेम एडजस्टमेंट रहने वाली है, कोई भी चेंज नहीं है। सो टोटल मंथ हमने देखे हैं फाइव, जिसमें प्रॉफिट आया है twenty thousand seven fifty four, loss आया है eight fifty one rupees and total profit आया है नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज, जो हो जाता है sixteen percent of the capital. अब गाइज ये पूरी स्ट्रैटेजी थी, आई होप आपको ये पूरा लाइव डिप्लॉयमेंट इसका समझ आ गया हो। ये एक ऐसी स्ट्रैटेजी है जो वर्किंग पीपल है ना वो भी बहुत अच्छे से फॉलो कर सकते हैं। बस यही है कि आपको ना उसमें अलार्म डालना पड़ेगा एंड जैसे ही मार्केट ऊपर या नीचे के लेवल पे आती है तब हमें वहां पे एडजस्टमेंट करनी है। मैंने आपको पांच महीने का पूरा बैक टेस्ट दिखाया है जिसमें आपको खुद पता चल रहा होगा कि पूरे महीने में हमें सिर्फ एक ही एडजस्टमेंट करनी है जो मुश्किल से पांच मिनट लगते हैं एंड उसके अलावा हमें इसमें कोई भी हेडेक नहीं होने वाली। सो, यही था ये पूरी स्ट्रैटेजी के बारे में। इसके बारे में आपको कोई भी डाउट है मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो, यही था इस वीडियो के बारे में। Thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.